Welcome dear students. Today we are going to do the poem of your English book that is To The Cuckoo. तो आज हम पोएम पढ़ेंगे, ठीक है, और इसका सेंट्रल आइडिया पढ़ेंगे पोएम का। Actually we are going to do the summary of the poem, ठीक है। पोएम आप बुक से पढ़ लेंगे और समरी आप यहाँ से वॉच करके देख लेंगे, ठीक है। आप यहाँ पर अपनी क्लास, अपना जो ग्रुप है उसमें इसका लिंक देकर ये समरी पढ़ लीजिएगा। So To The Cuckoo, this is a poem written by William Wordsworth. किसने लिखी है पोएम? विलियम वर्ड्सवर्थ ने। तो let's start the summary of the poem. The poet hears the sweet voice of a cuckoo. Poet ने, जो विलियम वर्ड्सवर्थ है, वो बोलते हैं कि मैंने कुकू की, कुकू आपको पता है क्या होता है? कुकू कोयल होती है। मैंने कोयल की बड़ी मीठी आवाज़ सुनी। It has recently come from its winter quarters. Cuckoo जो है वो सर्दियों से, आ, सर्दियों वाले इलाके से आ, होकर जल्द इसी अभी अभी रिसेंटली इस गर्म इलाके की तरफ आई है। The sweet music of the bird fills the poet's heart with joy. और जो उसकी मीठी सी आवाज़ है उस परिंदे की, जो मीठी सी आवाज़ है, मीठी सी धुन है उसकी बोली में, वो पोइट के हार्ट को उसने खुशी से भर दिया है, पोइट के दिल को खुशी से भर दिया है। He welcomes the bird with many sweet names. और वो उस बर्ड को बड़े अच्छे अच्छे नाम देता है, बड़े मीठे मीठे नाम देता है। क्यों? क्योंकि उसको उसकी आवाज़ बड़ी ही अच्छी लगती है। He calls it a happy newcomer. उसने उसको आ, नाम दिया हैप्पी न्यू कमर, खुश खुश खुशहाल नया इंसान, नया जानवर, नया आया हुआ जानवर जो हमारे इस इलाके में आया है। He calls it a wandering voice since the cuckoo's voice is heard sometimes from far off and sometimes from very near. <clears throat> वो उसको ये नाम भी देता है wandering voice. Wandering voice means घूमती हुई आवाज़, क्योंकि आपने कभी सुना है कुकू की आवाज़ कभी ऐसा लगता है कि जैसे बहुत दूर से आ रही हो, और कभी कभार ऐसा लगता है कि बिल्कुल पास से आ रही हो, ठीक है। तो इस तरह से वो उसकी आवाज़ हमें बड़ी ही मीठी लगती है पोइट को। पोइट उसकी आ, उसने उसको पहले हैप्पी न्यू कमर का नाम दिया क्योंकि वो विंटर रीजन से समर रीजन की तरफ मूव करके आया था, और उसके बाद उसको wandering voice, wandering voice means घूमती हुई आवाज़, इधर उधर घूमती हुई आवाज़। क्यों? क्योंकि कभी उसकी आवाज़ हमें दूर से सुनाई देती है और कभी कभी ऐसा लगता है कि वो बिल्कुल पास में वो अपनी आवाज़, जो उसकी सुरीली आवाज़ है वो सुनाई देती है।
The song of the cuckoo brings to the poet the memories of his boyhood days. जब वो कुकू की आवाज़ सुनता है तो पोइट को अपने बचपन के दिन, लड़कपन के दिन याद आते हैं, जब वो एक छोटा लड़का था, होता होया करता था। He used to look for the bird in bush और तब वो क्या करता था, वो फिर इन परिंदों को, इन कुकू को जो जब वो आवाज़ सुनता था, उनको कभी झाड़ियों में ढूंढता था, इन ट्रीज़ कभी पेड़ों के ऊपर ढूंढता था, एंड इन the sky और आसमान के अंदर ढूंढता था। But he could not he could never find the bird लेकिन उसको कभी भी वो बर्ड की आवाज़ नहीं सुनाई दी, मतलब वो बर्ड कभी भी उसको नज़र नहीं आया। He could only hear its voice वो सिर्फ उसकी आवाज़ सुन पाता था, मगर परिंदा उसको कभी भी नज़र नहीं आया। ठीक है, परिंदा उसको कभी भी नज़र नहीं आया। He could only hear its voice उसको सिर्फ उसकी आवाज़ सुनाई देती थी। He says that even now the cuckoo is to him an invisible mysterious thing और वो बोलता है कि अभी भी कुकू जो है वो मेरे लिए एक अदृश्य, एक अजीब व गरीब चीज़ है जो मुझे नज़र नहीं दिखा, दिखाई नहीं देती है। He calls it the darling of the spring and a blessed bird वो उसको स्प्रिंग स्प्रिंग क्या होता है? बहार बहार की प्यारी सी चिड़िया उसको नाम देता है और ब्लेस्ड बर्ड और आ, मतलब ब्लेस्ड बर्ड हो गया कि वो आ, उस पर खुदा की रहम होनी चाहिए, ब्लेस्ड बर्ड हो गया, बहुत ही अच्छा परिंदा है, ठीक है। It transforms this earth into a fairy land उसकी आवाज़ की वजह से ये जो अर्थ है, ये जो धरती है, ये जो ज़मीन है, ये हमें पूरा परी परिस्तान लगता है। परिस्तान मीन्स परियाँ जहाँ रहती हूँ, ठीक है, fairy land. In other words, on hearing the song of the cuckoo, the poet forgets all the sorrows and sufferings of the material world. और दूसरे लफ्ज़ों में ये कहा जा सकता है कि कुकू की आवाज़ सुनकर पोइट जो है उसको सारे गम, सारी तकलीफ़ें इस दुनिया में जो भी एक इंसान को भुगतनी पड़ती हैं, झेलनी पड़ती हैं, वो सब उसको भूल जाता। तो इस तरह से आपने देखा कि पोइट को कुकू की आवाज़ सुनकर सारी तकलीफ़ें, सारे दुख दर्द जो भी एक मटेरियल वर्ल्ड के, जो भी इस मायावी दुनिया के, जो भी इस दुनिया में होते हैं, वो सब भूल जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये पोइम जो है ये उसने कुकू को देखकर ही ये पोइम लिखी है, क्योंकि उसकी आवाज़ बड़ी सुरीली होती है, तो उसको वो बचपन से ढूंढता आ रहा है और अब भी उसको वो ढूंढ रहा है जो अभी भी उसके लिए इनविजिबल है, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ेंगे sum and summary, central idea, ठीक है, सेंट्रल आइडिया जो होता है पोइम का।
This poem shows the poet's love of nature. Actually अब इसका थीम क्या है पोइम का, कि इसमें वो दिखाता है अब मतलब पोइट्स लव ऑफ नेचर, उसका जो कुदरत की तरफ प्यार है पोइट का, वो इस पोइम में दिखाया गया है। He hears the sweet music of cuckoo and is filled with joy. वो उसकी मीठी सी आवाज़, कुकू की आवाज़ सुनता है और वो उसका दिल जो है वो खुशी से झूम जाता है, खुशी से भर जाता है। He is reminded of his boyhood days, और उसको अपने बचपन के दिन, लड़कपन के दिन याद आते हैं। He would then try to locate the cuckoo in the trees and the bush. वो फिर क्या करता है, करता था उस परिंदे को जब उसकी आवाज़ सुनता था फिर उसको ढूँढने की कोशिश करता था, कभी पेड़ों के ऊपर, कभी झाड़ियों में, कभी आसमान की तरफ देखता था। But he could never find the bird anywhere though he could hear its music all around. लेकिन उसने कभी भी परिंदे को नहीं देखा, कहीं पर भी नहीं दिखाई देता था, सिर्फ उसकी आवाज़ उसको हर जगह सुनाई देती थी, उसकी धुन जो है उसको हर जगह सुनाई देती थी। He calls the bird a wandering voice. उसने उसको क्या नाम दिया था परिंदे को? घूमती हुई आवाज़, इधर उधर भटकती हुई आवाज़। He also calls it a mystery. वो इसको एक मिस्ट्री भी बोलता है, मिस्ट्री मीन जादू, जो आ, मतलब सॉल्व नहीं हो कि मेरे को चिड़िया तो नज़र आती नहीं है मगर उसकी आवाज़ जो है उसके रोम रोम में बस गई थी। Because he has never been able to see it, क्योंकि उसको ऐसा लगता है कि मैं सिर्फ उसकी आवाज़ सुन पाता हूँ और लेकिन उसको मैं देख नहीं पाता हूँ। ठीक है, तो this is actually the nature lovers poem. जिनको नेचर से प्यार होगा, पेड़ पौधों से प्यार होगा, जानवरों से प्यार होगा, he understands it very much. तो फ़िलहाल इतने आज के लिए इतना है। Central idea of the poem and summary of the poem To The Cuckoo written by William Wordsworth. Go through this and watch this, uh, watch this uh, summary on the YouTube. ठीक है, तो तब तक के लिए take care, stay home, stay safe.